क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 दक्षिण कालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 स्वाहा। माँ दक्षिण कालिके नम प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। सिद्ध साधक परिवार के इस चैनल में आपका स्वागत है। चैनल में गुप्त से गुप्त दुर्लभ साधनाएं चल रहे हैं, अत्यंत शक्तिशाली टोटके भी दिए जा रहे हैं, साथ ही साथ जानने योग्य बातों पर चर्चाएं भी होते रहते हैं। तो आज साधनाओं के कड़ी में हम आपको बताने वाले हैं मदनाक्षी अप्सरा के विषय में और उनके साधना कैसे किया जाएगा और पूर्ण विधान के साथ उसके साधना भी हम इस एपिसोड में देने वाले हैं आपको। इससे आगे जाने के लिए पहले आप ये समझ लें कि काम शक्ति कामुकता नहीं है, काम शक्ति वासना का शुद्धतम रूप है, क्योंकि यह सृजन का स्थल होता है। और मदनाक्षी काम स्वरूप अप्सरा हैं और इसकी सिद्धि साधक के व्यक्तित्व में काम भाव पूर्ण रूप से भर देता है, जिससे उसका अनंग काम तत्व सहस्र गुना हो जाता है। अगर हम अप्सराओं के विषय में आलोचना करेंगे, मान लीजिए सहायता सहयोगी से ही जैसे मांगी जा सकती है केवल, और सच्चा सहयोगी ही संकट पीड़ा बाधा के समय पूर्ण सहयोग देकर मित्रता को मजबूत बनाता है। इसी में मित्रता की सार्थकता है और अप्सरा ही साधक की सर्वश्रेष्ठ सहयोगी होते हैं। अगर हम मदनाक्षी अप्सरा के विषय में बात करेंगे तो आप देखे होंगे अनेकों जगह रंभा, उर्वशी, मेनका, तिलोत्तमा, सुकेश इत्यादि अप्सराओं के संबंध में उल्लेख बहुत सारे ग्रंथों में, उपनिषदों में तोड़ मरोड़ कर किया गया है, लेकिन मदनाक्षी के संबंध में बहुत कम वर्णन है, क्योंकि इस साधना की विशेष प्रक्रियाएं होते हैं, इसके कुछ विशेष गुण हैं और इसकी साधना पूरे वर्ष नहीं किया जा सकता। अगर आप देखेंगे अन्य देव योनि अप्सराओं से मदनाक्षी के लक्षण गुण अलग-अलग होते हैं, जिनमें कुछ मुख्य गुण और लक्षण हम आपको बताने वाले हैं। पहले तो है मदनाक्षी की उत्पत्ति चौदह रत्नों से पहले मानी जाती है और ये लक्ष्मी तत्व युक्त अप्सरा है, और इसीलिए इनसे लक्ष्मी प्राप्त होता ही है। दूसरा है, अगर आप देखेंगे मदनाक्षी रूप सौंदर्य में अन्य अप्सराओं से पूर्णतः अलग है, इसीलिए इसे सर्वांग सुंदरी कहा जाता है। मदनाक्षी में इच्छा अनुसार रूप परिवर्तन करने की शक्ति है, अतः ये किसी भी रूप में प्रकट हो सकता है। मदनाक्षी में त्रैलोक्य आवागमन की अबाध शक्ति है, इस कारण ये अपने सहयोगी साधक के आह्वान पर कभी भी कहीं भी किसी भी समय आ सकता है।
लक्ष्मी तत्व प्रधान होने के कारण यह साधक को धन प्राप्ति के नए नए उपाय देते रहते हैं। आकस्मिक धन प्राप्ति, गड़े हुए धन की ज्ञान हेतु इसकी साधना विशेष रूप से लक्ष्मी प्राप्ति के लिए भी किया जाता है। और मदनाक्षी काम स्वरूप अप्सरा हैं और इसकी सिद्धि साधक के व्यक्तित्व में काम भाव भर देता है। दूर श्रवण और परिचय अनुसंधान अर्थात दूसरों के मन की बात जानने के लिए ये सिद्धि केवल मदनाक्षी साधना से ही प्राप्त कर सकते हैं आप। सन्यासी साधकों के लिए यह साधना वर्जित है। जो सन्यास ले चुके हैं, जो सन्यासी साधक हैं, ये साधना वर्जित है, ये नहीं कर सकते। और इस साधना को साधक अकेले बैठकर ही संपन्न करें और जहाँ तक संभव हो एकांत स्थान में संपन्न करनी चाहिए और साधना के संबंध में किसी से चर्चा बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए। सिद्धि प्राप्त होने से पूर्व ही साधना के संबंध में रहस्य प्रकट करने से फल प्राप्ति नहीं होता है, ये हमारा चेतावनी है। और एक बात जान लें, यह रहस्य साधना है। पाँच दिन तक सायंकाल सूर्यास्त के पश्चात संपन्न करने होते हैं। एक बार साधना प्रारंभ करने के पश्चात बीच में छोड़ना नहीं चाहिए। प्रत्येक दिन का अलग मंत्र व तंत्र विधान है, उसी के अनुसार कार्य करते रहने की आवश्यकता है। त्रिपुर मदनाक्षी अप्सरा साधना को किसी भी शुक्रवार या शुभ मुहूर्त प्रारंभ किया जा सकता है। आने वाले दिन में तो सर्वश्रेष्ठ दिन है जहां शाकंभरी पूर्णिमा है, सत्रह जनवरी 2022 को ये श्रेष्ठ मुहूर्त है। और अगर इसमें आप नहीं कर सके, कोई भी शुक्रवार सिद्ध साधक परिवार से अनुमति प्राप्त कर इस साधना का संपन्न कर सकते हैं। इस साधना हेतु आपको कुल चार सामग्री आवश्यक होते हैं, जो एक है मदनाक्षी चैतन्य गुटिका, दूसरा है इक्कीस बाघव बीज, तीसरा है आठ अष्ट अप्सरा सिद्धि रत्न, चौथा है नव चेतना प्रकाम्य। और इसके अतिरिक्त आपको साधना में प्रतिदिन पुष्प, अक्षत, सुपारी, सिंदूर, काजल, इत्र, लाल वस्त्र और पुष्पमाला आवश्यक होता है। अब ज़्यादा बात नहीं करके साधना विधान पर आते हैं। पूर्ण साधना विधान जैसे आपको सफलता मिल सके, सिद्ध हो सके मदनाक्षी। अब क्या करें, साधक स्नान कर सुंदर वस्त्र पहने, अपने कपड़ों पर इत्र इत्यादि सुगंधित द्रव्य अवश्य लगाएं। अपने सामने एक पात्र में लाल वस्त्र बिछाकर उसके मध्य में मदनाक्षी चैतन्य गुटिका को स्थापित करें। सुगंधित धूप दीप जलाएं और पूजा स्थान का द्वार बंद कर साधना प्रारंभ करें। द्वार खुला नहीं रखें। स्वयं के सिंदूर का तिलक लगाएं। अपने हाथ में जल लेकर संकल्प करें कि मैं आपका नाम अपनी समस्त मनोकामनाओं की सिद्धि हेतु लाल वस्त्र धारण किए हुए रत्न आभूषणों से अलंकृत प्रसन्न वदना अरुण आभायुक्त सुंदरतम त्रिपुर मदनाक्षी का ध्यान करते हुए साधना संपन्न करता हूँ। अब साधक इत्र से मदनाक्षी गुटिका को स्नान कराएं, फिर उसे पुनः स्थापित करते हुए उस पर सिंदूर का लेपन करें। तत्पश्चात उसके ऊपर सुगंधित पुष्प चढ़ाएं, स्वयं सुगंधित पुष्पों की माला पहने। अब नव चेतना प्रकाम्य स्थापित करें और उसके चारों ओर अष्ट अप्सरा सिद्धि यत्न रत्न रखें। ये रत्न त्रिपुर मदनाक्षी की आठ सहयोगी अप्सराओं का प्रतीक है। ये आठ सहयोगी अप्सराएं होते हैं, आपको जान लेने चाहिए। एक होते हैं उर्वशी, मेनका, रंभा, ध्रुताची, पुंजकस्थला, सुकेशी, मंजूघोषा, महारंगवती। प्रत्येक के आगे एक पुष्प रखे रखते हुए आपको आह्वान करना है सबका। क्लीम उर्वशी आवयामि, क्लीम मेनका आवयामि, क्लीम रंभा आवयामि, क्लीम ध्रुताची आवयामि, क्लीम पुंजकस्थला आवयामि, क्लीम सुकेशी आवयामि, क्लीम मंजूघोषा आवयामि, क्लीम महारंगवती आवयामि। अब साधक वीर मुद्रा में बैठकर 21 वामभव बीजों से त्रिपुर मदनाक्षी की शक्ति 16 यज्ञियों और 5 बाणों का आह्वान करें। और ये आह्वान साधना में प्रमुख है। इन शक्तियों की स्थापना होने पर जरा, पीड़ा, अपमृत्यु, भय, भूत, प्रेत की बाधा का पूर्ण नाश हो जाता है और साधना में किसी प्रकार का विघ्न नहीं होता है। तत्पश्चात 5 बाणों का आह्वान करना चाहिए, जिससे साधक शक्ति संपन्न होने की क्रिया प्रारंभ कर देता है और 16 योगिनियों का पूजन करते हुए अपने सामने एक एक बाघव बीज का स्थापना करना है। ऐं गजानना नमः, ऐं बाराही नमः, ऐं विकटानना नमः, ओम सुकोस्दरी नमः, ओम रक्ताक्षी नमः, ओम प्रचंडा नमः, ऐं पापहंत्री नमः, ऐं विष्णु प्रथा प्रभा नमः, ऐं सिंहमुखी नमः, ऐं मयूरी नमः, ऐं विकटलोचना नमः, ऐं सुराप्रिया नमः, ऐं पाशहस्ता नमः, ऐं चंडविक्रमा नमः, ऐं तापनी नमः, ऐं कामाक्षी नमः। अब मदनाक्षी के 5 बाणों का आह्वान किया जाता है। इन बाणों की शक्ति ही मदनाक्षी की शक्ति होता है। वो 5 बाण क्या होते हैं, 5 शक्तियाँ क्या होते हैं? द्राम द्रावण बाणाय नमः, ब्लूम मोहन वाणाय नमः, द्रीम शोषण वाणाय नमः, सह उन्मादन वाणाय नमः, क्लीम तापन वाणाय नमः। इन वाणों का मंत्र जप होने से साधक में द्रावण, शोषण, तापन, मोहन तथा उन्मादन तत्व अंदर घुस जाता है, मतलब उसमें वो प्रकट होने लगता है और एक सुगंध वातावरण में छा सी जाती है। जैसे आप आवाहन करेंगे, निश्चित है अगर आप सही से करते हैं, सिद्ध साधक परिवार से अनुमति लेकर करते हैं, प्राण प्रतिष्ठित सामग्री का उपयोग अगर आप करते हैं, ये निश्चित है सुगंध वातावरण में छा जाएगा आपके उस साधना स्थल में। और अपना ध्यान केंद्रित करते हुए प्रत्येक वाण मंत्र का ग्यारह ग्यारह बार आपको जाप करने हैं। ये पूजन क्रम है। ये पूजन क्रम पूरा हो जाने के पश्चात मदनाक्षी का मंत्रानुष्ठान संपन्न किया जाना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार किसी विशेष इच्छा पूर्ति हेतु भी यह साधना संपन्न किया जा सकता है और जीवन में पूर्ण रूप से मदन मुख, माया सुख, ऐश्वर्य सुख, सहयोग हेतु भी मदनाक्षी अप्सरा साधना संपन्न किया जाता है। आप भी कर सकते हैं। अब आप मदनाक्षी अप्सरा मंत्र को लिख लें, जो सिद्ध साधक परिवार के द्वारा बारंबार सिद्ध किया गया है, बारंबार इसको आजमाया गया है। इस मंत्र को आप पॉज कर कर के लिख लें। बारंबार कह रहे हैं, धीरे धीरे कह रहे हैं, इसको लिख के रख लें। नहीं तो जिनको ये साधना करना है वो हमें ईमेल करें, ईमेल आईडी में दिया हुआ है, उनका पूर्ण मार्गदर्शन कर दिया जाएगा सामग्री के साथ। तो अब मंत्र को आप लिख लें। क्लीम क्लीम श्रीम श्रीम ह्रीम ह्रीम त्रिपुर मदनाक्षी मदप्सिताम योषितम देहि वांछित कुरु स्वाहा। इस मंत्र का अब आप क्या करें, 108 बार जाप करें, लेकिन वीर मुद्रा में ही जाप करना है। वीर मुद्रा हमने पिछले कई वीडियो में बताया हुआ है, जिनको तो करना है वो तो संपर्क करेंगे, उनको बता दिया जाएगा। और फिर जब मंत्र जाप अनुष्ठान पूरा हो जाए तो नेत्र बंद कर अपने हाथ ऊंचे कर चुपचाप ध्यान मुद्रा में बैठे रहें। कुछ विशेष चेतनी क्रियाओं का अनुभव आपको होगा ही होगा, निश्चित होगा। और ये सब साधना में सफलता का प्रतीक है। ये पूजा विधान 5 दिन इसी रूप से करना है। पुष्प प्रतिदिन नए लाएं। जब 5 दिन पूर्ण हो जाएं तो आपको मदनाक्षी अप्सरा साक्षात रूप में दिखाई देते हैं, निश्चित है, इसका गारंटी देते हैं। और उस समय वर आपको मांग लेना चाहिए। यह वर साधक की इच्छा पर निर्भर करता है।
एक बार मदनाक्षी सिद्ध होने पर साधक जब भी इस पूजा विधान को दोहराता है, मदनाक्षी अपनी समस्त सहयोगिनियों, अप्सराओं, योगिनी शक्ति तथा बाणों के साथ उपस्थित होता है और साधक के जीवन को रस से सरोवर बना देता है। जीवन में भौतिक सुखों की इच्छा रखने वाले, पूर्ण आनंद से जीवन जीने की इच्छा रखने वाले साधक को ये साधना अवश्य संपन्न करना चाहिए। हमसे जुड़े हुए लोगों से हम बारंबार कह रहे हैं, सभी से जो सिद्ध साधक परिवार से जुड़े हुए हैं वो एक बार अपने जीवन में इस साधना को अवश्य ही संपन्न करना चाहिए। वीडियो ज़्यादा लंबा होते जा रहा है, जिनको करना है वो ईमेल में संपर्क करें, उनका पूर्ण मार्गदर्शन कर दिया जाएगा, पूर्ण प्राण प्रतिष्ठित सामग्री उनके पास पहुंचा दिया जाएगा। आज के लिए इतना ही था। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे इतने सारे कहे हुए बातों का, दिए हुए गुप्त सिद्ध मंत्रों का सम्मान बना रहे। इतना ही था आज के लिए। ओम क्रीम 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 ह्रीम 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 हुम हुम दक्षिणा कालिके क्रीम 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 ह्रीम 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 हुम हुम स्वाहा। माँ दक्षिणा कालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। जय सिद्ध साधक परिवार।